सब्सक्राइब कीजिए लेडिस दुनिया चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मैं आज आपको एक हेल्दी अमेजिंग और टेस्टी मेन कोर्स डिश कैसे बनाते हैं यह सिकाने वाली हूँ तो फिर इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए तो चलिए शुडू करते हैं मैंने आप एक पैन रख दिया है गरम करने के लिए और पैन गरम होते ही अरूंड 2-3 टेबल स्पून में यहां पे तेल डाल देती हो और तेल गरम हो चुका है अब मैं यहां पे गाजर और बीन्स कट करके ले लिया है अब हम पहले गाजर डालेंगे क्यूंकि इसे फ्राइब करने में तोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है तो फिर गाजर डाल दिया ह हम इने अभी यहां पे और इसे अच्छी तरह के से फ्राइब करेंगे इसे बीच में इसे हिलाना है आप यहां पे देख सकते हैं ताकि यह इवनली अच्छी तरह के से फ्राइब हो सके अब हो चुका है गाजर अच्छी तरह के से अल्मोस्ट हो चुका है अब हम यहां पे एक बे लीफ का पत्त डालेंगे, इससे फ्लेवर और टेस्ट अच्छा आजाता है, और कटे हुए बीन्स भी डाल देते हैं, और इन सारे चीज़ों को अच्छी तरके से मीडियूम फ्लेम पे रखके फ्राई करेंगे, अब आप देख सकते हैं और मोस्ट अच्छी दारेके से फ्राइ हो चुका है तो फिर अब हम इसे एक प्लेट में निकाल देते हैं अब हम सेम पैन यूज़ करेंगे और इसमें और तू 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 टेबल स्पून ओइल डालेंगे और गरम हो चुका है अब हम यहाँ पे तोड़ा सा जीरा डाल देते हैं और कटे हुए लसून भी डालेंगे और इन सारी चीजों को अच्छी तरह किसे फ्राइ करेंगे और कटे हुए पैस भी डाल देते हैं और अच्छी तरह किसे हलका सा फ्राइ करेंगे ताकि जो ओनियंस है ट्रांस्परंट कलर बन जाए तब तक इसे अच्छी तरह किसे फ्राइ करना है और यहाँ पे एक मिक्सी की जार में टोमेटोस और कैशूस ब्लेंड करेंगे अच् अब यहाँ पे देख सकते हैं हलका सा लाइट कलर हो चुका है ट्रांस्परंट हो चुका है ओनियंस तो फिर जो हमने टोमेटो प्यूरे बना के रखाता इसे अब हम यहाँ पर डाल देते हैं और कैशूस डालने से हमारा ग्रेवी और थोड़ा सा थिक बन जाता है और हमने यहाँ पे टोमेटो के प्यूरे डाल दिया है अब हम इसे सारी अच्छी चीजों को अच्छी तरके से मिलाएंगे अब आप देख सकते हैं टोमेटो की प्यूरे अच्छी तरके से पक गई है यह अच्छी तरके से पैन से निकल रहा है तो फिर यह अल्मोस्ट पक चुका ह तो फिर आब हम यहाँ पे तोड़ासा नमक और हल्दी पोडर लाल मिर्च पोडर और तोड़ासा दनिया पोडर डालेंगे और तोड़ासा जीरा पोडर डालेंगे और इन सारी चीजों को अच्छी तरह के से मिलाएंगे द्यान रखिए जब आप इन सारी राई इंग्रीडियेंट्स को मिला के फ़्राई कर रहे रहे ते इसके अंदर 30 सेकेंड्स के अंदर आपको पानी डाल देना है यहां तो जो सारे मसाला है वह जल जाएगा 30 सेकेंड्स या फिर एक मिनिट के अंदर अच्छी तरह किसे पानी सैंसरी वेजटेवल्स को यहां पर डाल दिया अब हम यहां परनेने पर नोख भिंगे कसा अच ही नहीं दोड़ाइब में मुए अच्छी तरह देञे ते हैं उसका लिछ नहीं नाध्यार High Horse अब आप देख सकते हैं मैं आपे क्लोज करके पांच मिनिट तक इसे मैंने पका दिया है अब आप देख सकते हैं ग्रेवी कितनी तिक और अच्छी बन चुकी है और लास्ट में आपे कोरियंडर लिवस डाल देते हैं इससे टेस्ट और अच्छी आ जयती है तो फिर अब हमारा जो मल्टी वेजटेबल का डिष में कोर्स है और रेडी हो चुका है अब हम इसे सर्व करेंगे एक सर्विंग बॉल में है ना बहुत ही खमाल का और आसान का मेन कोर्स रेसिपी तो फिर आज का ये रेसिपी आपको कैसा लगा इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे लिग के दीजिए और मेरे चानल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी जरूर दबाए ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई बाई